हेलो बच्चों, अब आपको बत्तीस अंक लेने से कोई भी नहीं रोक पाया, क्योंकि आप इन प्रश्नों की तैयारी कर लेते हैं तो निश्चित ही आपको यहाँ पे बत्तीस अंक प्राप्त हो सकते हैं, क्योंकि हमने प्रत्येक वीडियो हमने बना दिया है सही जोड़ी का, चाहे रिक्त स्थान की पूर्ति करने वाले या सही विकल्प चुनकर लिखने वाले जो प्रश्न हैं उनके। तो आप एंड स्क्रीन पे उसके लिंक दी जाएगी आपको, उसको आप क्लिक करके जरूर देखें। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे एक वाक्य में उत्तर लिखने वाले प्रश्नों की। तो यहाँ से पहला प्रश्न जैसा कि हम देख रहे हैं, शुद्ध जल का पीएच मान होता है, तो इसका आंसर है सात होता है। अगला प्रश्न है, दो या दो से अधिक धातुओं के समांगी मिश्रण को कहते हैं, तो यहाँ पे हम इसको मिश्र धातु के नाम से जानते हैं। अब इसका अगला प्रश्न है, हरे पौधों की पत्तियों में पाए जाने वाले वर्णक का नाम लिखिए, तो इसका नाम हरित लवक है, इसको हम कहते हैं हरित लवक, या इसे अंग्रेजी में क्लोरोफिल के नाम से हम जानते हैं। तो चौथा प्रश्न है, नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन को कहते हैं, तो यहाँ पे इसे हम कहते हैं निषेचन, इसे आप याद रखें। अगला है, लिंग निर्धारण करने वाले गुण सूत्र हैं एक्स और वाई। इसके बाद लेंस की क्षमता का सूत्र यहाँ पे जैसा कि हम जानते हैं डी बराबर वन अपॉन एफ होता है। अगला है, निकट दृष्टि दोष दूर करने में कौन सा लेंस उपयोग में आता है, तो जैसा कि हमने बताया कि दू शब्द है तो उत्तल लेंस लगता है और नी शब्द है तो अवतल लेंस लगता है, तो निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस प्रयुक्त किया जाता है। इसके बाद विद्युत क्षेत्र प्रतिरोध का जो एसआई मात्रक है वह होता है ओम, तो इस प्रकार का एक चिन्ह होता है, इसे हम कहते हैं ओम कहते हैं। तो इस तरीके से ये पहला आपका सेट था जिसमें आठ प्रश्न थे। अब चलिए दूसरा सेट देखते हैं। तो इसमें पहला प्रश्न है, समूह दो के तत्वों को क्या कहा जाता है, तो इसे हम किस नाम से जानेंगे, क्षारीय मृदा धातुएं, इसे हम जानेंगे क्षारीय मृदा धातुएं। दूसरा है, आप जैसे कि देख रहे हैं कि प्रतिवर्ती क्रिया को कौन नियंत्रित करता है, तो इसका नाम है मेरु रज्जु। तीसरा है, मनुष्य में शुक्राणु जनन क्रिया कहाँ होती है, तो यह होती है वृषण में। अगला है यहाँ पे चौथा प्रश्न, किसी गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर एवं उसकी फोकस दूरी एफ में क्या संबंध है, तो इसका जो आंसर है वह होगा आर बराबर टू एफ के। अगला प्रश्न है यहाँ पे पांचों नंबर का, श्वेत प्रकाश के विक्षेपण में किस रंग के प्रकाश का विचलन अधिक होता है, तो यहाँ पे बैंगनी रंग का अधिक होता है। अगला है यहाँ पे विद्युत घंटी में किस प्रकार की चुंबक का प्रयोग किया जाता है, तो यहाँ पे इसका जो आंसर आएगा वह होगा विद्युत चुंबक का, यहाँ पे आप लिखेंगे विद्युत चुंबक। अब इसके बाद आपका अगला प्रश्न है, जैसा कि हम देख रहे हैं, किसी क्षेत्र रेखा को निजी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा की दिशा क्या प्रदर्शित करती है, तो यह प्रदर्शित करती है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करती है।
तो इस तरीके से थे ये छठ सातवां प्रश्न। इसके बाद आठवां, पौधे अपना भोजन किस प्रक्रिया द्वारा बनाते हैं? तो इसे हम कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। इसे हम जानते हैं प्रकाश संश्लेषण के नाम से। अब आइए यहाँ पे अगले आप एक शब्द में उत्तर लिखने वाले प्रश्न को देख रहे हैं, जिसमें आपको सबसे पहला प्रश्न दिया गया है कि रेफ्रिजरेटर तथा अग्निशमन में उपयोगी कार्बन का नाम, तो इसे हम जानते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अगला है यहाँ पे दूसरे नंबर का कॉर्क स्क्रू नियम का प्रतिपादन किसने किया है? तो इनका नाम है मैक्सवेल। इसके बाद अगला प्रश्न है कि चुंबकीय क्षेत्र में उत्पन्न करने वाले स्रोतों के नाम, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं क्षण चुंबक एवं क्षण चुंबक एवं यहाँ पे लिखेंगे हम धारावाही चालक, धारावाही चालक। ये था तीसरे नंबर का प्रश्न। अब चौथा देखते हैं, अंतरिक्ष यात्रियों का आकाश को आकाश कैसा दिखाई देता है? तो यहाँ पे इसको दिखाई देता है काला। इसके बाद अगला है, उस दर्पण का नाम बताइए जो बिंब का सीधा तथा आवर्धित प्रतिबिंब बना सकता है, तो इसे कहते हैं हम अवतल दर्पण। अगला है यहाँ पे, जैसा कि हम देख रहे हैं पाँचवें नंबर, छठवें नंबर का, मनुष्य में अंडाणु जनन की क्रिया कहाँ होती है? तो यह होती है अंडाशय में। अगला है तंत्रिका, तंत्र की सूक्ष्मतम इकाई क्या कहलाती है? तो इसे हम जानते हैं न्यूरॉन के नाम से। इसके बाद अगला प्रश्न है कि प्रथम आवर्त में कितने तत्व होते हैं? तो इससे में होते हैं दो तत्व। आइए अब अगले हम एक शब्द में उत्तर देने वाले प्रश्नों को यहाँ पे देख रहे हैं, जिसमें पहला है किसने ज्ञात किया था कि विद्युत तथा चुंबक में परस्पर संबंध होता है? तो इसका नाम है ऑर्स्टेड। इसके बाद है दूसरा, परागकोश से परागकणों का वर्तिकाग्र तक पहुंचने की घटना क्या कहलाती है? तो इसे हम कहते हैं परागण। इसके बाद तीसरा है सुनने, सूंघने, दृष्टि एवं याददाश्त के केंद्र कहाँ स्थित होते हैं? तो ये होते हैं अग्र मस्तिष्क में। इसके बाद अगला प्रश्न है, हरे पौधे की पत्तियों में पाए जाने वाला वर्णक है, इसे हम हरित लवक के नाम से जानते हैं। हरित लवक या क्लोरोफिल के नाम से भी इसे हम क्लोरोफिल के नाम से हम इसे जानते हैं। अगला है यहाँ पे, जैसे कि हम देख रहे हैं दो धातुओं के नाम बताइए जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में मिलती हैं, तो इनके नाम है सोना एवं चांदी, यह मुक्त अवस्था में मिलती हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है कि पारे की मिश्र धातु क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है अमलगम कहलाती है। इसके बाद अगला प्रश्न है, जिस प्रक्रिया में अपचयन एवं उपचयन दोनों होते हैं वह अभिक्रिया कहलाती है, तो इसे हम कहते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया। रेडॉक्स अभिक्रिया के नाम से हम जानते हैं। अम्ल एवं क्षारों की अभिक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसे हम कहते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया। देख रहे हैं हम एक शब्द में उत्तर देने वाले, जिसमें हम पहला प्रश्न देख रहे हैं कि उस पदार्थ का नाम बताइए जो क्लोरीन से क्रिया करके विरंजक चूर्ण बनाता है, तो इसे हम कहते हैं बुझा हुआ चूना।
बुझा हुआ चूना। इसका सूत्र जैसा कि आपको पता है सी ए ओ एस ट्वाइस होता है। इसके बाद आप देख रहे हैं दूसरा प्रश्न यहाँ पे, जो दो विलयन को मिलाने पर एक अविलेय पदार्थ बनता है, इस अभिक्रिया को हम क्या कहेंगे? तो इसे हम कहते हैं अवक्षेपण। इसके बाद अगला प्रश्न है, जो धातुएं कठोर सतह से टकराने पर ध्वनि उत्पन्न करती हैं उन्हें क्या कहते हैं? ध्वनिक कहते हैं, ध्वनिक। अब अगला प्रश्न है चौथे नंबर का, जब कोई तत्व प्रकृति में विभिन्न रूपों में पाया जाता है तो इस गुण को हम क्या कहते हैं? तो इसे हम कहते हैं अपरूप, अपरूपता। तो अपरूप शब्द से अपरूपता हो गया। और वायु की अनुपस्थिति में होने वाला श्वसन क्या कहलाता है? तो इससे कहते हैं हम अवायवीय श्वसन, अवायवीय श्वसन। तो इसे आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पे, लार आना, उल्टी आना, रक्तचाप आदि अनैच्छिक क्रियाएं मस्तिष्क के किस भाग से द्वारा नियंत्रित होती हैं? तो इसे हम कहते हैं पश्च भाग, पश्च मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क मेडुला के द्वारा, मेडुला के द्वारा। इसके बाद अगला है, किसी जीव के उस प्रक्रम का नाम लिखिए जो उसकी समष्टि की वृद्धि में सहायता करता है, तो इसे हम कहते हैं जनन। इसके बाद है अंतिम प्रश्न, चुंबक के ध्रुवों के पास क्षेत्र रेखाएं कैसी होती हैं? तो इसे हम कहते हैं सघन होती हैं। तो जैसा कि आपने देखा कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसी प्रकार के कंटेंट आपको यहाँ पे ऊपर एंड स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, उसको भी आप क्लिक करके देख सकते हैं। और यदि आपने इस प्रकार के कंटेंट को देखने के लिए चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।